आज की इस video में हम जानेंगे ई-कॉमर्स के Advantage और Disadvantage के बारे में। पहला, ई-कॉमर्स उपभोक्ताओं को सस्ते तथा क्वालिटी प्रोडक्ट्स को देखने का मौका देता है। दूसरा, यह नेशनल और इंटरनेशनल दोनों मार्केट में बिजनेस एक्टिविटीज़ की डिमांड को बढ़ाता है। तीसरा, यह एक बिजनेस कंसर्न या व्यक्तिगत रूप से ग्लोबल मार्केट में पहुंचने के लिए सक्षम बनता है। चौथा, ऑनलाइन शॉपिंग सामान्यतः अधिक सुविधाजनक होती है तथा पारंपरिक शॉपिंग की अपेक्षा टाइम सेविंग होती है। पांचवा, इसके माध्यम से छोटे इंटरप्राइजेस प्रोडक्ट की खरीदी, बेचना तथा सर्विस के लिए ग्लोबल मार्केट में एक्सेस कर सकते हैं। छठवां, ई-कॉमर्स की सहायता से उपभोक्ता आसानी से एक स्पेसिफिक प्रोडक्ट की research कर सकते हैं तथा कभी-कभी होलसेल कीमत पर प्रोडक्ट को खरीदने का अवसर भी प्राप्त कर लेते हैं। सातवां, बिजनेस की दृष्टि से e-commerce marketing, customer care, processing information storage तथा इन्वेंट्री मैनेजमेंट की कीमत में कटौती के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। आठवां, ई-कॉमर्स कस्टमर बिहेवियर से संबंधित इंफॉर्मेशन को इकट्ठा करने तथा मैनेज करने में सहायक होते हैं, जो एक प्रभावी मार्केटिंग तथा प्रमोशन रणनीति को डेवलप करने में सहायता करते हैं। नौवां, ई-कॉमर्स बिजनेस में या व्यक्तिगत रूप से ट्वेंटी फोर इंटू सेवन के रूप में मार्केट में एक्सेस करने की सुविधा को प्रदान करता है। इस तरह यह बिजनेस में सेल्स तथा प्रॉफिट को बढ़ावा देता है। Disadvantage of e-commerce. E-Commerce ki haniyan। पहला, प्रतियोगिता स्थिति को विचारने में असमर्थ होते हैं। दूसरा, वातावरण की प्रक्रिया का पूर्वानुमान करने में असक्षम होते हैं। तीसरा, उपभोक्ताओं को यह समझाने में असफल होती है कि वे ई-कॉमर्स के माध्यम से खरीदी कैसे करें। चौथा, अधिकतर व्यक्ति किसी भी तरह की फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन के लिए इंटरनेट का प्रयोग नहीं करते। पांचवा, इच्छित प्रोडक्ट्स के लिए बहुत सारी कॉल्स तथा ईमेल की आवश्यकता हो सकती है, जो खर्चों को काफ़ी बढ़ा देती है। छठवां, ई-कॉमर्स ग्लोबल रूप से आपके लिए दरवाजे खोल देता है, अतः ग्लोबल रूप से व्यापारियों के लिए कंपटीशन बढ़ जाता है। सातवां, ई-कॉमर्स का प्रयोग मुख्य रूप से इंटरनेट के माध्यम से किया जाता है। आज भी इंटरनेट काफ़ी व्यक्तियों तथा छोटे छोटे व्यक्तियों की पहुंच से दूर है। इसका कारण विश्वास या ज्ञान की कमी है। आठवां, ई-कॉमर्स वेंचर मुख्य रूप से थर्ड पार्टी पर निर्भर करता है, अर्थात हम बिना नेट के ग्लोबल मार्केट में एक्सेस नहीं कर सकते हैं। इंटरनेट थर्ड पार्टी के रूप में रोल को प्ले करता है।